ये ड्रिलिंग एक प्रयोग है। ये 20 साल से ज़्यादा वक्त से चल रही है। हर दिन बिल्डर, शोधकर्ता और वैज्ञानिक यहाँ आते हैं, जो कि लॉरेन क्षेत्र में बसे फ्रेंच गांव ब्यूर के नीचे है। वो जानना चाहते हैं कि क्या ये चट्टान कम से कम अगले 1000 साल तक टिकी रहेगी। एमिलिया यूरे भूविज्ञानी हैं और यहाँ की बॉस हैं। वो हमें 500 मीटर की गहराई में बनी अपनी भूमिगत चट्टान प्रयोगशाला में ले जा रही हैं। यहाँ से कुछ ही किलोमीटर दूर 85,000 क्यूबिक मीटर से ज़्यादा रेडियोधर्मी कचरे का भंडार बनने वाला है। शोध की प्रयोगशाला भी 2 किलोमीटर से ज़्यादा लंबी सुरंगों में फैली है। सेंसर इस बात की निगरानी करते हैं कि चट्टानें किस तरह से खिसक रही हैं।
C'est que comment vont se comporter ces matériaux au cours du temps.
हम जानना चाहते हैं कि विभिन्न पदार्थ एक लंबी अवधि में कैसे बर्ताव करते हैं।
Donc ici, on reproduit en fait dans un forage la dégradation que pourraient subir ces matériaux, que subiront ces matériaux au cours du temps.
इस गड्ढे में हम विघटन के प्रभावों की छानबीन कर रहे हैं। 13 साल पहले हमने चट्टान में एक glass matrix डाला था, क्योंकि यह बेहद रेडियोधर्मी कचरे के कंटेनर बनाने में इस्तेमाल होने वाली सामग्रियों में है।
Donc ici, par exemple, vous avez une matrice de verre qui est un des matériaux qu'on retrouve dans les colis de déchets de haute activité.
सबसे खतरनाक अत्यधिक रेडियोधर्मी कचरा बाद में चट्टान के भीतर और भी ज़्यादा गहराई में पहुंचाया जाएगा। ऐसे ही स्टील कंटेनरों में और रोबोट सूक्ष्म सुरंगों के माध्यम से इस प्रक्रिया को नियंत्रित करेंगे। ये भंडार फ्रांस के समूचे अत्यधिक रेडियोधर्मी कचरे को जमा रखने के लिए बनाया गया है।
Directement sur le parement, qui ont pour objectif, comme vous pouvez le voir, elle a une granulométrie extrêmement fine, homogène, avec une très faible porosité, ce qui lui permet d'avoir une très bonne propriété imperméable, un caractère imperméable qui va limiter, en tout cas, la vitesse d'écoulement des eaux au sein de cette roche, très monotone, très homogène de la
जैसा कि आप देख सकती हैं, इस clay rock के गुण हमारी ज़रूरतों के मुताबिक हैं। ये बेहद महीन है, इसकी सतह में एक रूपता है और इसमें ना के बराबर छेद हैं, तो ये तरल को भीतर नहीं जाने देता। ये चट्टान लगभग अभेद्य है।
लेकिन Emilia का ये विशाल project अभी भी नाकाम हो सकता है।
roche, qui nous est absolument indispensable
वो इन चट्टानों में रेडियोधर्मी कचरा जमा करने के लिए आधिकारिक अनुमति का इंतजार कर रही हैं। 5 साल में निर्माण शुरू करने की योजना है। शुरुआती कंटेनर 2050 से भंडारण के लिए इस्तेमाल होने लगेंगे। जमीन के ऊपर ये संयंत्र उतना प्रभावशाली नहीं दिखता। ये पेरिस के पूरब में करीब 300 किलोमीटर दूर एक कम आबादी वाले इलाके में बना है। ये सुकून भरी जगह है, मुश्किल से ही कोई सड़क पर दिखता है, लेकिन इस शांत गांव में चीजें अस्थिर हो रही हैं। सड़क किनारे लगे इस बोर्ड पर एकदम स्पष्ट लिखा है कि ये भंडार कहाँ जा सकता है और ये कि परमाणु ऊर्जा वर्जित है। ये इमारत प्रतिरोध का ठिकाना बन गई है। यूरोप भर से कार्यकर्ता यहाँ आते जाते हैं, लेकिन फिलहाल ये शांत पड़ी है और हमें इंटरव्यू नहीं मिल सकता।
pour poursuivre les études.
Emilia जानती हैं कि जर्मन लोगों के काम करने का तरीका थोड़ा अलग होता है।
Et à partir de ce moment-là, à partir de cette date-là, pardon, l'Allemagne a fait ses choix en matière de politique énergétique, mais en tout cas, en termes de processus sur la gestion des déchets, on suit un même processus.
Germany ने अपनी ऊर्जा नीति पर फैसला ले लिया है, लेकिन वैज्ञानिक स्तर पर हम अभी भी साथ काम कर रहे हैं और जर्मनी भी परमाणु कचरे के लिए एक उपयुक्त जगह खोज रहा है।
Ils sont sur un processus de recherche de sites progressive qu'on voudra creuser. Donc on aura une dynamique de creusement qui sera un peu plus rapide.
अब आखिर रेडियोधर्मी कचरा अपने आप गायब तो नहीं हो जाएगा, उसे रखने के स्थायी इंतजाम खोजने ही होंगे।
Et ici, on a juste venu poser un soutènement. Donc ici, ce que vous pouvez voir, C'est aussi une question de responsabilité.
ये जिम्मेदारी का भी सवाल है कि हम परमाणु कचरे की समस्या बस अगली पीढ़ियों को थमाकर नहीं चले जाएंगे।
On peut toujours travailler sur des volets de R&D, etc. Mais on a quand même un engagement aujourd'hui qui n'est pas de reporter la charge des déchets radioactifs aux générations d'après.
अपनी अब तक की जानकारी और यहाँ भूमिगत चट्टानों की पड़ताल के 30 सालों के अनुभव के आधार पर हम कह सकते हैं कि ये योजनाबद्ध भंडार सबसे सुरक्षित और सबसे सस्टेनेबल समाधान है।
Donc aujourd'hui, en l'état de nos connaissances, et avec 30 ans ici pour la France en tout cas, hein, 30 ans de recherche dans cet environnement, CIGEO, c'est la solution la plus sûre.
अनुमान है कि सरकार इस प्रोजेक्ट को मंजूरी दे देगी, खासकर इसलिए कि विकल्पों की कमी है। इस मामले में फ्रांस जर्मनी से बहुत आगे है, लेकिन स्थायी भंडारण की तलाश में अभी और कई दशक लग जाएंगे।